हेलो दोस्तों, आपके फ़ोन में भी क्रोम ब्राउज़र होता होगा। सभी Android फ़ोन में दोस्तों क्रोम ब्राउज़र का एक application होता है। क्या आपको दोस्तों मालूम है कि क्रोम ब्राउज़र के अंदर कुछ ऐसे ऐसे hidden settings छुपे होते हैं तो जिसके बारे में दोस्तों बहुत लोगों को नहीं मालूम होता है। तो आज मैं दोस्तों इसी के बारे में बताने वाला हूँ। फिर आपके फ़ोन का दोस्तों battery hang, storage and RAM problem अगर होता होगा आपके फ़ोन में तो आप दोस्तों अपने फ़ोन को फिक्स आउट कर सकते हो। सिर्फ दोस्तों गूगल क्रोम के सेटिंग्स में अप्लाई करके आप अपने फ़ोन के ये सब प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो knowledge guruji. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपके फ़ोन में गूगल क्रोम होता ही होगा। सभी Android फ़ोन में दोस्तों गूगल क्रोम के नाम से एक application होता है। आप इससे दोस्तों अपने फ़ोन का बैटरी, स्टोरेज, हैंग प्रॉब्लम और Ram Problem को दोस्तों फिक्स आउट कर सकते हो बड़े ही आराम से, जो मैं अपने फ़ोन में अप्लाई करने वाला हूँ। सिर्फ यही सेटिंग दोस्तों आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर लेना। उसके बाद आपका ये सब जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों 60% तक कम हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री डॉट जो दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ जो नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन दिख रहा है इस पर दोस्तों आपको क्लिक करके सेटिंग्स में चले जाना है। यहाँ पे अंदर सेटिंग्स में जाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे सिंक के नाम से एक ऑप्शन दिखता होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। ये आपका ऑन रहता होगा दोस्तों, तो इसको आपको क्या करना है, बंद कर देना है और जितने भी दोस्तों यहाँ पे टिक्स लगे हुए हैं सभी को आपको अनटिक कर देना है। इसको दोस्तों अनटिक करने से क्या होगा, जिनके फ़ोनों में दोस्तों रैम कम होता है उनके लिए मैं ये सेटिंग्स बता रहा हूँ। ये सभी को दोस्तों आप ऑफ कर दोगे तो आपके फ़ोन का जो हैंगिंग प्रॉब्लम है दोस्तों वो 10% तक कम हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की तरफ हल्का से स्क्रॉल करना है और प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के अंदर आपको चले जाना है। यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग आपको क्या करना है, चालू करना है। यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए लिखा हुआ है ऑलवेज यूज़ सिक्योर कनेक्शन, इसको दोस्तों आपको चालू कर देना है। आपका ऑफ रहेगा तो इसको ज़रूर दोस्तों चालू कर लीजिएगा। इसको ऑन करने से दोस्तों ये होगा कि बहुत सारे दोस्तों ऐसे आलतू फालतू वेबसाइट होते हैं जिसमें दोस्तों आप अंदर चले जाते हो, क्लिक करके आप अंदर उसके वेबसाइट पर चले जाते हो, जिसके बाद आपके फ़ोन में कुछ ऐसे ऐसे वायरस आ जाते हैं, वो दोस्तों हैंग होना स्टार्ट हो जाता है, आपके फ़ोन जो है हैंग होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसके लिए इस, इस सेटिंग्स को ज़रूर दोस्तों आप ऑन कर लीजिएगा अपने फ़ोन में। ये दोस्तों मैंने बताया था कि आपके फ़ोन में हैंगिंग प्रॉब्लम है तो कैसे फिक्स कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको जो सेटिंग्स बताने वाला हूँ वो बैटरी के रिलेटेड में है कि आप अपने फ़ोन में बैटरी कैसे दोस्तों बचा सकते हो। 20% तक दोस्तों आप अपने फ़ोन की बैटरी बचा सकते हो गूगल क्रोम की मदद से। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की तरफ क्लिक करना है, नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ पे जाने के बाद आपका जो पूरा नोटिफिकेशन जो है दोस्तों इसको बंद कर दीजिएगा, क्योंकि गूगल क्रोम से कोई भी ऐसा काम का नोटिफिकेशन दोस्तों नहीं आता है। और जब दोस्तों आपके फ़ोन में कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा तो आपका जो बैटरी है वो जल्दी ड्रेन नहीं होगा दोस्तों, जल्दी ख़त्म नहीं होगा। नोटिफिकेशन दोस्तों बंद कर दीजिएगा। और एक सेटिंग और आपको अप्लाई करना है जिसके कारण आपका जो बैटरी है दोस्तों वो बीस परसेंट तक बच जाएगा। यहाँ पे थीम का एक ऑप्शन दिख रहा है, यह दोस्तों लाइट पे सेट होगा, आपको यहाँ पे डार्क पे क्लिक करके छोड़ देना है। आप जैसे ही दोस्तों डार्क थीम को अप्लाई कर लोगे आपका जो बैटरी है वो बीस परसेंट तक सेव हो जाएगा। तो ये दोस्तों दोनों सेटिंग्स मैंने बता दिया, हैंगिंग प्रॉब्लम का और दूसरा मैंने Battery Problem का दोस्तों आपको बता दिया। अब जो मैं बताने वाला हूँ दोस्तों तीसरे नंबर सेटिंग्स के बारे में, वो है Storage Problem का, कि आप अपने फ़ोन के स्टोरेज को कैसे फ्री कर सकते हो। तो, तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में चले जाना है और यहाँ ऐप्स वाले ऑप्शन में चले जाइएगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन सर्च करना है, यहाँ पे गूगल क्रोम का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्टोरेज का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे दोस्तों क्लिक करने के बाद आपका जो स्टोरेज सेटिंग्स है गूगल क्रोम का वो खुलकर आ जाता है। यहाँ पे टोटल दोस्तों देख लीजिए ध्यान से, वन दशमलव सत्तर जी बी, मतलब एक दशमलव सत्तर जी बी जो मेरा स्टोरेज है गूगल क्रोम ने छेक रखा है। बिना काम का दोस्तों जो स्टोरेज है वो छेक कर रखा है पाँच सौ इकतीस एम बी। मतलब कि दोस्तों गूगल क्रोम बहुत लोग चलाते हैं लेकिन जो स्टोरेज है क्लीन नहीं करते हैं, जिसके कारण उनके स्टोरेज जो है बहुत जल्दी दोस्तों भर जाता है, उनको मालूम भी नहीं चलता है। यहीं से दोस्तों स्टोरेज भर जाता है। तो आपको यहाँ ऊपर दो ऑप्शन शो करेंगे, मैनेज स्टोरेज का और क्लियर कैश का। तो आपको दोस्तों सिंपली से यहाँ पे क्लियर कैश पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जो पाँच सौ इकतीस एम बी है ये देखिएगा दोस्तों आपका जो है क्लियर हो जाएगा। जैसे मैं क्लियर पे क्लिक करूँगा दोस्तों मेरा जो पाँच सौ इकतीस एम बी है वो देखिए यहाँ पे क्लियर हो गया। और जो यहाँ पे नीचे टोटल जो दोस्तों वन दशमलव सत्तर जी बी दिखा रहा था वहाँ पे दोस्तों देख लीजिए अब दिखने लगा है छः सौ तिरालीस एम बी। तो इस तरह दोस्तों आप अपने फ़ोन के स्टोरेज को फ्री कर सकते हो इसी सेटिंग को अप्लाई करके। यहाँ पे दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है स्टोरेज में दोस्तों जाके आपको दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए क्लियर कैश कर देना है। फिर यहाँ पे सत्तर एम बी जो है वो दोस्तों फटाक से क्लियर हो जाता है। इस सेटिंग्स को दोस्तों आप अप्लाई कर लीजिएगा तो फिर आपके फ़ोन का जो स्टोरेज प्रॉब्लम है, स्टोरेज जल्दी जल्दी जो भर जाता है, स्टोरेज प्रॉब्लम है वो जल्दी से दोस्तों आपका फिक्स आउट हो जाएगा। मैंने दोस्तों आपको तीन सेटिंग्स बता दिया है, हैंगिंग प्रॉब्लम का, Battery Problem का और Storage Problem का। दोस्तों मैंने आपको तीन सेटिंग्स बता दिया। और दोस्तों चौथा नंबर का सेटिंग जो है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, वो है आपका Ram Problem का। कि आपके रैम में दोस्तों जो प्रॉब्लम हो जाता है, जो फ़ोन जो हैंग होने लगता है, सही से रैम काम नहीं करता, जिनके फ़ोन में दोस्तों लो रैम है उनके लिए दोस्तों ये सेटिंग्स है। तो आपको अपने गूगल क्रोम में चले जाना है और यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको यहाँ सेटिंग्स पर दोस्तों चले जाना है। सेटिंग्स पे यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा।
यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे से स्क्रॉल करना है और यहाँ प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे ऊपर ही की तरफ आपको दिखेगा क्लियर ब्राउजिंग डेटा। दोस्तों इसमें क्या होता है कि बहुत लोग जो है सालों साल तक क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं, लेकिन जो भी सर्च करते हैं उसको दोस्तों डिलीट नहीं करते हैं, जिसके कारण आपका रैम जो है सही से फ़ोन में काम नहीं करता है। उसके बाद आपका फ़ोन का जो हैंगिंग प्रॉब्लम है वो भी दोस्तों स्टार्ट हो जाता है और रैम भी आपका सही से काम नहीं करेगा। जब आपका रैम सही से काम नहीं करेगा तो आपका फ़ोन जो है दोस्तों हंड्रेड परसेंट हैंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे दोस्तों क्या करना है, नीचे यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले यहाँ पे देखिए दोस्तों लास्ट आवर लिखा है, तो लास्ट आवर की जगह आपको दोस्तों ऑल टाइम पे क्लिक करना है। ऑल टाइम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए दो सौ बानवे एम बी हो गया है। अगर मैं वन आवर का अगर सिर्फ यहाँ सेट कर दूंगा, लास्ट आवर का अगर मैं यहाँ पे सेट करूँगा तो यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए वन एम बी लिखा है। लेकिन आपको दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, नीचे ऑल टाइम्स का क्लिक करके आपको दोस्तों यहाँ जो नीचे क्लियर डेटा का एक बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे सिंपली सा दोस्तों आपको क्लियर का एक ऑप्शन है, इसको दोस्तों आपको क्लियर कर देना है। फिर आपका जो दोस्तों ब्राउजिंग डेटा है जो आप सालों साल तक ब्राउजिंग करते हो और डिलीट नहीं करते हो, वो दोस्तों क्या है, फ्री हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। आपका दोस्तों कुछ ऐसा फाइल्स वगैरह डिलीट नहीं होंगे, जो आपका इंपॉर्टेंट फाइल है वो सब डिलीट नहीं होते हैं दोस्तों। सिर्फ जो कैश मेमोरी होते हैं, जो कचड़े भरे होते हैं, वही सब दोस्तों डिलीट हो जाएंगे। तो बस दोस्तों यही आपको चार सेटिंग अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। इसके बाद दोस्तों आपका battery problem, hang problem, storage problem और Ram problem, जो भी दोस्तों चारों प्रॉब्लम अगर आपके फ़ोन में होगा तो आप इसी गूगल क्रोम की मदद से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो यही था दोस्तों वीडियो, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो दोस्तों शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिए और लाइक करना दोस्तों मत भूलिएगा। धन्यवाद।